नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel physical education with Anil में। मैं आपका होस्ट अनिल चौधरी लेके आऊं नई वीडियो। training in sports का सेकंड पार्ट आज हम कवर करेंगे। पहला पार्ट जिन स्टूडेंट्स ने नहीं देखा है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, वहां पे क्लिक करके पहला पार्ट देख सकते हैं ताकि सेकंड पार्ट और भी अच्छे से समझ आए और पूरा का पूरा training in sports जो चैप्टर है वो आपका कंसेप्चुअली करेक्ट हो जाए और अच्छे से माइंड में सेट हो जाए, ताकि स्कोर ज्यादा से ज्यादा कर सकें आप। और एक रिक्वेस्ट है सभी स्टूडेंट से कि इस वीडियो को अपने सभी स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें, अपने ग्रुप्स में शेयर करें, अपने दोस्तों को रिकमेंड करें कि देखिए किस तरीके से ट्वेल्थ क्लास को अच्छे से कंसेप्चुअली ये वीडियो बनाई जा रही है। इसके अलावा हिंदी और इंग्लिश दोनों में इस वीडियो को कवर करें हम लोग। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि जब भी मैं आगे वीडियो डालूं तो नोटिफिकेशन आप तक जरूर आ जाए। इसके अलावा सोशल मीडिया हैंडल्स हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप हमें Instagram, Telegram, फेसबुक, लिंक्डइन पे फॉलो कर सकते हैं। और इस वीडियो की पीडीएफ के लिए स्पेशली आप लोग हमारी ऐप पर जा सकते हैं, ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो ऐप में आप जाएंगे, ओपन करेंगे, फ्री पीडीएफ्स में जाना, वहां पे ट्वेल्थ क्लास का सेक्शन है, उसके अंदर आपको पिछले पार्ट की भी वीडियो मिल जाएगी, फर्स्ट पार्ट की पीडीएफ मिल जाएगी और सेकंड पार्ट की जो कि ये वीडियो है इसकी पीडीएफ भी आपको वहां पे मिल जाएगी। तो चलिए अब आगे चलते हैं। तो हमें कवर करना था मेथड्स टू डेवलप एंड्योरेंस। तो इसमें सबसे पहला मेथड आता है कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड। तो कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड दिया किसने था? तो ये दिया था डॉक्टर वी एकेन या डॉक्टर आपका वैन एकेन ने, ठीक है। कंटिन्यूअस के नाम से ही समझ आता है कि इसमें जो हम एक्सरसाइज करते हैं, जो भी हम कसरत कर रहे हैं वो कंटिन्यू रहती है। It is one of the best methods for improving endurance. याद रखिएगा, कंटिन्यू, कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड आपके एंड्योरेंस को अच्छा करने के लिए हम लोग यूज करते हैं। In this method athletes perform running for a long periods without taking rest in between. तो इसकी खासियत क्या है कि इस मेथड में रेस्ट बिल्कुल नहीं होता है, आप कंटिन्यू चलते ही रहेंगे, आप कंटिन्यू भागते ही रहेंगे, वही आपकी कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड है। आप हो सकता है कि आप धीरे भाग रहे हो, ठीक है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है जब आप एक एक घंटा रनिंग करेंगे तो आप तेजी से नहीं भाग सकते एक घंटा। तो यहाँ पे जो इंटेंसिटी होती है वो कम होती है और इसमें काफी हाई लेवल का एंड्योरेंस क्रिएट होता है। इसके अलावा इसके भी तीन टाइप हैं। पहला है slow continuous training method. This method is used by long distance runner. Duration of workout is 1 to 2 hour. Distance covered is 10 to 20 kilometre. है क्या स्लो कंटिन्यूअस मतलब कि आपकी जो चाल होगी वो धीरे होगी, ठीक है। 10 से 20 किलोमीटर हम, हम रनिंग करेंगे, जब हमारी चाल धीरे होगी, हम जो स्पीड है वो धीरे होगी तो ज्यादा भाग पाएंगे। तो ड्यूरेशन 1 से 2 घंटे तक हो जाती है। फास्ट कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड में क्या होता है, डिस्टेंस कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि यहाँ पे हम कंटिन्यूअस तो भाग रहे हैं लेकिन फास्ट स्पीड से भाग रहे हैं। तो ये 15 से 40 मिनट तक चलता है हमारा, 5 से 10 किलोमीटर तक। मिडल डिस्टेंस रनर्स इसे ज्यादातर यूज करते हैं।
इसके अलावा एक बहुत ही important point, the rate of heart beat remains in between 140 to 160 beats per minute. जो हमारी हार्ट बीट होती है अगर उसे नापा जाए तो एक्सरसाइज के टाइम पे 140 से 160 बीट्स पर मिनट आपकी धड़कनी चाहिए। ये नॉर्मली इसके बहुत तरीके होते हैं जिससे आप लोग इसे नाप सकते हैं। चलते हैं आगे अब तीसरे मेथड पे। तीसरा है वेरिएबल कंटीन्यूअस ट्रेनिंग मेथड। अभी तक हमने एक पढ़ा स्लो कंटीन्यूअस मेथड, एक पढ़ा फास्ट कंटीन्यूअस मेथड। तो पहले में हमारी स्पीड कम थी, दूसरे में ज्यादा थी। ये जो है ये वेरिएबल है, इसमें कम और ज्यादा दोनों रहेंगी। This method is a combination of fast and slow pace continuous methods. Here the workout is done with a variable speed of 40 to 100% of the best capacity. ठीक है, जितनी भी स्पीड है, जैसे मान के चलिए 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है तो वो 4 से 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के बीच में रहेगी। कभी 6 किलोमीटर पर आवर कर सकता है एथलीट, कभी 9 किलोमीटर पर आवर, कभी 4 किलोमीटर पर आवर, इससे कम नहीं जाएगा। ठीक है, अब आ जाते हैं advantages of continuous training method. आखिर अब करेगा क्यों, कोई खिलाड़ी को पता तो होना चाहिए ना कि कंटिन्यूअस ट्रेनिंग मेथड क्यों करे वो। इंक्रीज ग्लाइकोजन इन मसल्स, देखा गया है मसल्स का जो ग्लाइकोजन जो स्टोर होता है हमारा, एक मसल्स में और एक लीवर में भी ये स्टोरेज रहता है, तो काफी बढ़ने लग जाता है। जब आप डेली रनिंग करते हैं तो जरूरत पड़ने लग जाती है ज्यादा, इस वजह से बॉडी ज्यादा स्टोर करती है ग्लाइकोजन को। Increases number and size of mitochondria, mitochondria का साइज और नंबर दोनों ही बढ़ने लग जाते हैं। Increases efficiency of heart and lungs, जो आपका कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता है जिसमें लंग्स, हार्ट, आपके ब्लड वेसल्स आती हैं, ये बहुत अच्छा होने लग जाता है। Last, improves will power and confidence. अगर आज आपने 100 मीटर, 100 मीटर तो नहीं, ये तो बहुत कम हो गया, मान के चलिए आज आपने 2 किलोमीटर रनिंग करी है, तो ऑब्वियस सी बात है कि जब आप अगली बार भागेंगे तो आपको ये होगा कि नहीं भाई पिछली बार 2 तो करी थी, आज तो 2 मैं इजीली कर लूंगा, 2 से ज्यादा कितनी करनी है ये देखते हैं। तो आपकी will power बढ़ती है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है आपका लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग से, कंटिन्यूस ट्रेनिंग मेथड से। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे हमारे टॉपिक पे। नेक्स्ट है इंटरवल ट्रेनिंग मेथड, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ये डेवलप किसने करा था? बिकिला और डॉक्टर वोल्डमर ग्लेसरल। जो आपकी रस-, सरस्वती पब्लिकेशन की बुक है उसमें ट्वेल्थ क्लास के लिए बिकिला दे रखा है, लेकिन आगे बड़े लेवल पर जब हम देखते हैं तो इसका डॉक्टर वर्ल्डमर ग्रेसलर सही आंसर है। हालांकि ट्वेल्थ क्लास के बच्चे अगर वीडियो देख रहे हैं सिर्फ, तो बिकिला को ही आप मेंशन करें अपने पेपर के आंसर शीट में। इसके अलावा इस ये मेथड किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? एफर्ट एंड इनकम्प्लीट रिकवरी। मतलब आप जो भी खिलाड़ी है उसे एक्सरसाइज कराएंगे पहले थोड़ी सी, फिर आप रेस्ट देंगे, लेकिन रेस्ट इनकम्प्लीट होगा, पूरा कंप्लीट नहीं होगा, इनकम्प्लीट रेस्ट होगा, फिर दोबारा एफर्ट कराएंगे, फिर इनकम्प्लीट रेस्ट होगा, फिर दोबारा एफर्ट कराएंगे, इस तरीके से चेन में चलता है। It is special endurance training, ये भी एक एंड्योरेंस के लिए ट्रेनिंग है। जैसा कि मैंने बताया, हम लोग मेथड्स ऑफ एंड्योरेंस कैसे हम डेवलप करें वो हम बात कर रहे हैं। That involves high intensity workouts followed by incomplete rest. इसमें जो इंटेंसिटी होती है वो ज़्यादा होती है और बीच-बीच में हम इनकम्प्लीट रेस्ट देते हैं खिलाड़ी को। This method is best method for endurance development. इसके अलावा ये काफ़ी साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे वर्क करता है। इसमें जो लोड होता है वो कंट्रोल्ड थ्रू वेरियस फैक्टर्स, काफ़ी सारे फैक्टर्स होते हैं जो लोड को कंट्रोल करते हैं, ऊपर या नीचे आप कर सकते हो, ठीक है। जैसे एग्जांपल है 400 मीटर की रेस अगर आपको किसी खिलाड़ी को तैयार करना है तो आप उसको 400 मीटर भगाएँगे 80% स्पीड पे पहले, फिर उसको वॉक करने के बोलेंगे या जॉगिंग के लिए बोलेंगे, जब तक कि उसकी जो हार्ट बीट है वो 120 से 140 अप्रोक्सीमेटली ना आ जाए। फिर हम दोबारा 400 मीटर की एक रेस कराएँगे उसे 80 मीटर 80% स्पीड पे। इस तरीके से इसके बाद दोबारा 120 से 140 जब उसकी हार्ट बीट आ जाएगी, नीचे आ जाएगी, फिर दोबारा उसको स्पीड वर्कआउट कराएँगे। इस तरीके से ऑल्टरनेट में चलता है। याद रखें इसमें the rate of heart beat remains in between 150 to 180 beats per minute during running. जब एथलीट रनिंग कर रहा होगा ना उस टाइम पे 150 से 180 बीट्स पर मिनट होनी चाहिए हार्ट बीट खिलाड़ी की, और जिस टाइम पे रेस्ट करेगा उस टाइम पे जो पल्स रेट है वो आपका नीचे आ जाता है 120 से 140 बीट्स पर मिनट, ठीक है। This is the best recovery time for speed endurance, तो ये आपको पता होना चाहिए। बहुत अच्छे से कवर करा है बुक में, इससे ऊपर आपको कहीं नहीं मिलेगा। अगर आप आंसर शीट में इतना लिख के आते हैं तो आपके पूरे के पूरे नंबर आपको मिलने वाले हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पे, फार्टलेक ट्रेनिंग मेथड। एक काफी दिलचस्प तरीका है आपका एंड्योरेंस बनाने का। ये डेवलप किया था गोस्टा होल्मर ने 1937 में। द फार्टलेक, जो फार्टलेक शब्द है ये एक स्वीडिश वर्ड है जिसका मतलब होता है स्पीड प्ले, मतलब कि गति से खेलना, स्पीड से आपको खिलवाड़ कर, करते हैं आप लोग, कभी ज्यादा करते हैं कभी कम करते हैं, आपके ऊपर होता है आप किस तरीके से उससे खिलवाड़ करते हैं। लेकिन खिलवाड़ करते रहना है और लंबे समय तक आपको भागते रहना है, रुकना नहीं है, चाहे आप कम करो ज्यादा करो, that doesn't matter. It is a blend of continuous training and interval training, क्योंकि कंटिन्यूस में इंटेंसिटी कम थी, इंटरवल ट्रेनिंग में इंटेंसिटी ज्यादा थी, और जब आप स्पीड को कम ज्यादा करोगे तो वो फार्टलेक है, मतलब कि फार्टलेक कंटिन्यूस और इंटरवल दोनों का ही एक मिक्सचर है। It lays emphasis on both aerobic and anaerobic respi-, sorry, anaerobic systems. तो मैंने आपको बताया था कंटिन्यूस ट्रेनिंग से एरोबिक अच्छा होता है और इंटरवल ट्रेनिंग से एनारोबिक अच्छा होता है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि हाई इंटेंसिटी और लो इंटेंसिटी दोनों है, तो इस वजह से एरोबिक और एनारोबिक सिस्टम दोनों अच्छे होते हैं। In this method pace is not pre planned, मतलब कि आपकी जो स्पीड होगी वो पहले से तय नहीं होगी। ये क्या है कि हर आदमी के ऊपर डिपेंड करती है कि वो उसी के ऊपर छोड़ी जाती है कि वो किस तरीके से उसको मेंटेन करेगा। स्पेशली इनको हम हिल्स में करते हैं, रिवर्स के आसपास करते हैं, नेचुरल एरियाज में करते हैं, फॉरेस्ट्स में, मडी रोड्स में, ग्रासी ग्राउंड्स में, ठीक है।
सेल्फ डिसिप्लिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि एथलीट को ही पता है कि वो किस स्पीड पे कितना भाग सकता है, तो सेल्फ डिसिप्लिन इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसके कुछ एडवांटेजेस हैं, कुछ आपके डिसएडवांटेजेस हैं। एडवांटेजेस जैसे हम बात करें, improves cardiovascular endurance, improves aerobic and anaerobic fitness, जैसे कि हमने बात करी। It is flexible in nature, इसका क्या मतलब है कि एथलीट के ऊपर है वो हो सकता है कि पांच मिनट बहुत तेजी से भागे, अगले दो मिनट बहुत धीरे भागे, और उसके अगले दो मिनट बहुत तेज भागे, उसके अगले पांच मिनट बहुत धीरे भागे। तो ये एथलीट के अपने ऊपर है, यहाँ पे फ्लेक्सिबल है, यहाँ पे कोई बहुत आपको स्ट्रिक्ट नहीं रहना कि मेरे को दो मिनट बहुत तेज भागना है, दो मिनट बहुत धीरे भागना है, ठीक है, ये आपके ऊपर है। और सबसे बड़ा फायदा इसमें इक्विपमेंट की कोई जरूरत नहीं होती है, या आप कहीं भी अच्छे एरिया में आप कर सकते हैं। डिसएडवांटेजेस की मैं बात करूं तो difficult to see how hard the training is making effort. अगर मैं आपको ट्रेनिंग मेथड करने को कह रहा हूं तो मुझे अच्छे से पता नहीं चलेगा एज अ कोच कि आप अपना हंड्रेड परसेंट दे भी रहे हैं या नहीं दे रहे हैं, ठीक है। Sometimes athlete is likely to give up effort. बहुत बार देखा गया है कि फार्टलेक ट्रेनिंग में जो खिलाड़ी होता है वो गिव अप बड़ी जल्दी करता है, क्योंकि ये भी एक कंटिन्यूस ट्रेनिंग का ही जैसा पार्ट है। Third, accidents can occur as it is not pre planned, क्योंकि ये प्री प्लान्ड नहीं है, आपके आगे अचानक से कोई पत्थर भी आ सकता है, रूट में कोई गड्ढा भी हो सकता है, तो एक्सीडेंट होने के काफी चांसेस रहते हैं। इसमें जो हार्ट रेट होता है वो 140 से 180 बीट्स पर मिनट के बीच में रहता है, ठीक है। चलते हैं आगे हम। अब आ गया हमारा टाइप्स ऑफ स्पीड। स्पीड्स कितने टाइप की होती है, तो स्पीड का तो आपको पता ही है कि उसकी डेफिनेशन क्या है, कि आप किस दर से डिस्टेंस को कवर करते हैं। जैसे 10 किलोमीटर पर आवर स्पीड है, इसका क्या मतलब है कि पर घंटे पर आवर मैं 10 किलोमीटर कवर कर रहा हूं, ठीक है। तो स्पीड का यह मतलब होता है। और स्पोर्ट्स ट्रेनिंग में स्पीड का यह मतलब होता है कि आप किसी भी एक्सरसाइज को कितनी तेजी से करते हैं, आप अगर भाग रहे हैं तो कितनी तेजी से भाग रहे हैं। और ये बहुत तरीके की होती है, आइए जानते हैं। पहला है reaction ability. It is the ability to react quickly to a signal. किसी भी सिग्नल के सुनने के बाद आप कितनी जल्दी रिएक्ट करते हैं, ठीक है, वो आपकी रिएक्शन एबिलिटी है। जैसे 100 मीटर की रेस में जब स्टार्टर जो गन चलाते हैं रेस स्टार्ट होने से पहले, तो गन के चलते एथलीट कितनी जल्दी रिएक्ट करते हैं, वो इनकी रिएक्शन एबिलिटी है। सेकंड, मूवमेंट स्पीड। इसका मतलब होता है कोई भी छोटी छोटी मूवमेंट जो सिंगल मूवमेंट होती है तो वो आप कितनी तेजी से करते हैं, जैसे जंप करना, किसी चीज को फेंकना, किक करना, इन चीजों को आप कितनी जल्दी मिनिमम टाइम में करते हैं, वो आपकी मूवमेंट स्पीड है। थर्ड, एक्सेलरेशन एबिलिटी। ये आपकी वो क्षमता है कि आप स्थिर पोजीशन से, मतलब कि स्टेशनरी पोजीशन से या स्लो मूविंग पोजीशन से, जैसे आप जॉगिंग कर रहे हैं उस पोजीशन से, उस सिचुएशन से आप मैक्सिमम स्पीड जब पकड़ते हैं, वो आपकी एक्सेलरेशन एबिलिटी होती है कि आप कितनी आसानी से, कितने अच्छे से आप मैक्सिमम स्पीड अचीव कर पा रहे हैं।
फोर्थ, लोकोमोशन या स्प्रिंटिंग स्पीड। जब आपने अब एक्सेलरेशन स्पीड से मैक्सिमम स्पीड अचीव कर ली है, अब उस मैक्सिमम स्पीड को आप बनाए रखेंगे। जैसे हर हर एथलीट कोशिश करता है कि जब उसने मैक्सिमम स्पीड अचीव कर ली है, वो बहुत तेज भाग रहा है, अब उसको बनाए रखने की वो कोशिश करता है और उसी कोशिश को हम लोकोमोशन या स्प्रिंटिंग स्पीड कहते हैं। Fifth, speed endurance. It is the ability to perform sports movement with high speed under the condition of fatigue. अब स्पीड के अंत में जब खिलाड़ी पहुँचता है तो फटीग तो हो गया होता है, थकान बहुत ज्यादा होती है मसल्स में, लेकिन उस टाइम भी बहुत सारे खिलाड़ी बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं। लास्ट में जो रेस है उसको लगातार जीत जाते हैं, बहुत तेजी से भाग जाते हैं लास्ट में। तो वो क्यों होता है? क्योंकि उनमें स्पीड एंड्योरेंस बहुत अच्छा होता है, थकान के बाद भी वो अपनी स्पीड को बहुत अच्छे से बनाए रखते हैं। तो यही थी स्पीड्स के टाइप। आई होप पांचों के पांचों टाइप आपको बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। चलते हैं आगे। नेक्स्ट है हमारा मेथड्स टू डेवलप स्पीड। अब स्पीड को डेवलप करने के तरीके क्या-क्या हैं, आइए जान लेते हैं एक एक करके। एक्सेलरेशन रन, इसमें क्या होता है कि आपको कोशिश करनी होती है कि जो एथलीट है वो जल्दी से जल्दी अपनी मैक्सिमम स्पीड को पाए, ठीक है। Athletes try to attain top speed as, as possible, as fast as possible. ज्यादा डिस्टेंस इसमें नहीं भागते हैं, 20 से 30 मीटर डिस्टेंस भागते हैं, बट आपकी स्पीड मैक्सिमम होनी चाहिए, क्योंकि आप स्टेशनरी पोजीशन से कोशिश करते हैं कि मैक्सिमम स्पीड आपको अचीव करनी है और बार-बार इस तरीके से रिपीट करते हैं, 6 से 12 बार रिपीट करते हैं और इसमें सफिशिएंट रेस्ट दिया जाता है आपको, ठीक है। लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है इसमें कि आपकी जो टेक्निक है, जिस भी गेम में आप इसको अप्लाई कर रहे हैं एक्सेलरेशन रन्स को, तो आपकी जो रनिंग का जो तरीका है भागने का वो एक्यूरेट होना चाहिए, तभी इसका फायदा है। सेकंड है आपका pace running, pace run training method. इसके नाम से समझ आता है कि जो पेस है, जो स्पीड होती है वो कांस्टेंट होती है। एथलीट पहले से उसको पता होता है कि मुझे इस स्पीड पे 400 मीटर भागना है, इस स्पीड पे 300 मीटर भागना है, ठीक है। तो यही आपका पेस रन ट्रेनिंग मेथड। अब आ जाते हैं आगे हम लोग, आगे क्या है अब फ्लेक्सिबिलिटी। तो फ्लेक्सिबिलिटी देख लेते हैं हम लोग। फ्लेक्सिबिलिटी आपको पता ही होगा, शरीर का लचीलापन कि हमारे जो जॉइंट्स हैं वो कितने आपको वर्क कर सकते हैं, कितना रेंज ऑफ मूवमेंट है, कितने हम फ्लेक्सिबल हैं, जॉइंट्स हमारे फ्लेक्सिबल है, ये चीज मसल्स फ्लेक्सिबल है। Flexibility is when the joints can move to their maximum range. It is the ability to execute movement with greater range. अब इसको अफेक्ट करती है muscle length, ligament, tendon. Flexibility अगर अच्छी है तो आप में इंजरीज कम होंगी, आपका पोस्चर अच्छा होगा, आपके जॉइंट्स हेल्दी रहेंगे और आपका जो प्रॉपर बॉडी बैलेंस है वो भी बना रहेगा। इसके भी कुछ प्रकार हैं, आइए जान लेते हैं। पहला है जैसे passive flexibility, joints can move in maximum range with external help. मतलब कि फ्लेक्सिबिलिटी तो आप कर रहे हैं पर आपको कोई बाहर से हेल्प कर रहा है, ठीक है। स्ट्रेचिंग के टाइम में जैसे जिम में बहुत बार जो ट्रेनर होता है वो आपको हेल्प करता है स्ट्रेचिंग में, तो वो पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी है। एक होता है आपका एक्टिव फ्लेक्सिबिलिटी। एक्टिव फ्लेक्सिबिलिटी में आप खुद करते हैं, आपकी कोई हेल्प नहीं करता है। इसके भी दो टाइप हैं।
एक आपका है स्टैटिक फ्लेक्सिबिलिटी। स्टैटिक में क्या होगा, आप खुद कर रहे हैं लेकिन आप स्टैटिक रहेंगे, आप स्थिर रहेंगे, हिलेंगे नहीं। जैसे चक्रासना करते हैं, जैसे टो टचिंग करते हैं हम लोग, पैरों को अगर आप छुओगे अपने हाथों से, बिल्कुल टो को छूने की कोशिश करोगे तो ये एक स्टैटिक फ्लेक्सिबिलिटी है और उस पोजीशन में बने रहने की कोशिश करोगे तब वो स्टैटिक फ्लेक्सिबिलिटी है। डायनेमिक फ्लेक्सिबिलिटी में क्या होता है कि आप कोशिश तो करते हैं फ्लेक्सिबिलिटी की, लेकिन उसमें आप बार बार मोशन में रहते हैं, ठीक है, आपका जो मूवमेंट होती है वो बनी रहती है। जैसे टो को मैं बार बार लगातार अगर ऐसे खींच खींच के नीचे जा जाके उसको टच करने की बार बार कोशिश करूं, नीचे जाऊं ऊपर आऊं, नीचे जाऊं ऊपर आऊं, तो ये डायनेमिक हो गया, ऐसे मूवमेंट आ गई है, ठीक है। अक्सर ये जिम्नास्टिक्स में रिक्वायर्ड रहती है, डाइविंग में रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड रहती है और बहुत सारे गेम्स में। अब चलते हैं आगे। अब इसके भी कुछ मेथड्स हैं जिससे हम फ्लेक्सिबिलिटी बहुत अच्छे से बना सकते हैं या ला सकते हैं। पहला है बैलिस्टिक मेथड। बैलिस्टिक मेथड काफी डेंजरस माना जाता है क्योंकि इसमें जो इसमें हम स्विंग करते हैं अपने लिम्स को, पैरों को, हाथों को, इनको हम स्विंग देते हैं, ठीक है, एक झटका सा देते हैं आप कह सकते हैं। इस वजह से ये अनकंट्रोल्ड होता है, इसमें जो आपका पोजीशन होती है वो काफी अनकंट्रोल्ड होती है, इस वजह से डेंजरस मेथड माना जाता है एक तरीके का, ठीक है। इसके बाद स्टैटिक स्ट्रेचिंग फ्लेक्सिबिलिटी, इसमें क्या है, वही जैसा मैंने बताया था, इसमें आप देख रहे होंगे जो लड़का है किस तरीके से अपने टो को अपनी तरफ खींच के और एक पोजीशन में बना हुआ है, 10-15 सेकंड तक होल्ड करके रखता है। स्टैटिक स्ट्रेचिंग का मेथड है। नेक्स्ट और last dynamic stretching method. Dynamic stretching method consist of controlled leg and arm movement. जैसा कि बैलिस्टिक मेथड में अनकंट्रोल्ड मूवमेंट्स थी, डायनेमिक स्ट्रेचिंग मेथड में जो आपकी मूवमेंट्स होती हैं वो आपकी कंट्रोल्ड होती हैं। इसमें भी स्विंग्स होते हैं लेकिन काफी कंट्रोल्ड होते हैं और ये काफी अच्छा माना जाता है। और इसमें क्या होता है कि पहले आप धीरे-धीरे, आप अक्सर पार्क में जो आपके एथलेटिक्स के जो आपने रनर्स देखे होंगे वो इस एक्सरसाइज को जरूर करते हैं जो लास्ट में एक महिला कर रही है, पैर को पहले आगे लाते हैं फिर पीछे ले जाते हैं, ये आपको अक्सर करते हुए दिखेंगे। पहले धीरे करते हैं फिर उसको तेज तेज भी करने लग जाते हैं। तो ये डायनेमिक स्ट्रेचिंग का एक मेथड है। मोस्टली गेम्स में डायनेमिक स्ट्रेचिंग मेथड कराया जाता है। अब आ जाते हैं हमारे प्रोप्रियोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन टेक्निक, जिसको हम पीएनएफ के नाम से भी जानते हैं। सबसे बेहतरीन टेक्निक है, जल्दी से आपको अगर फ्लेक्सिबिलिटी गेन करनी है तो यही है, लेकिन काफी टेक्निकल भी है, इतना आसान नहीं है इसको करना। आइए जान लेते हैं इसको करते कैसे हैं। First you move into a stretch position so that you may feel the stretch sensation. पहले जो भी आपका साथी है वो आपके पैर को इतना ज्यादा खींचेगा थोड़ा मैक्सिमम तक कि आपको स्ट्रेच महसूस होने लग जाएगा कि भाई मेरे को खिंचाव महसूस हो रहा है। फिर पार्टनर उस पोजीशन को होल्ड करके रखेगा। फिर वो आपको बोलेगा कि अब जो आपकी मसल्स जो आपने स्ट्रेच हो रही हैं उनको फ्लेक्स करना है, उनको कॉन्ट्रैक्ट करना है, उनको कॉन्ट्रैक्शन प्रोवाइड करना है 6 से 10 सेकंड के लिए, फिर रिलैक्स करना है। और जब आप रिलैक्स करोगे उस टाइम पे आपका जो पार्टनर है वो दोबारा से आपके जो पैर को स्ट्रेच करेगा। ये पीएनएफ है, इसको समझना थोड़ा हार्ड है लेकिन यही पीएनएफ है और इससे इजीली आपको नहीं समझा पाएगा कोई। चलिए आगे चलते हैं आप।
तो नेक्स्ट हमारा क्या है टॉपिक, कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज। तो कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज से बहुत कंफ्यूज रहते हैं स्टूडेंट्स। कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज कुछ नहीं है, जितने भी हमने चीजें पढ़ी हैं, फ्लेक्सिबिलिटी, स्पीड, स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस, जब ये सारी चीजें मिलके एक चीज बनाती हैं उसको हम कोऑर्डिनेटिव एबिलिटी कहते हैं। आखिर क्यों महेंद्र सिंह धोनी का सिक्स ही बहुत फेमस है, आखिर क्यों वो हर बॉल को इतने अच्छे तरीके से संवार के उसको छक्का लगा देते हैं। ध्यानचंद जी के बारे में आपने सुना होगा, 1936 के बर्लिन ओलंपिक्स में किस तरीके से प्रदर्शन किया था। हॉकी का टेस्ट भी करवाना पड़ा था वहां के जो ऑफिशियल्स थे कि आखिर बॉल इस हॉकी स्टिक के साथ इतना चिपक के कैसे चल सकती है, तो इम्पॉसिबल है। लेकिन ये इनकी मेहनत का फल है, इन खिलाड़ियों ने 10-10 साल मेहनत करी है अपने ऊपर, तब इनको ये कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज मिली है और फिर इन्होंने उनका प्रदर्शन किया है। तो coordinative ability is the ability of the body to perform the movement with perfection and efficiency. किसी भी मूवमेंट को परफेक्ट करना एफिशिएंसी के साथ, मतलब कि आपकी बॉडी में कोई फटीग ना आए, कोई इंजरी ना आए, बहुत आपकी लिमिट से ज्यादा आप दम ना लगा रहे हो, अननेसेसरी मसल्स को आप टाइट ना कर रहे हो, तो वही आपको कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज है। सारे जो सीक्वेंस है मूवमेंट्स का उनको हम स्मूथली करते हैं, एक्यूरेटली करते हैं। Coordination is required for qualitative movement, मतलब कि अगर आप अपने जो भी स्किल है, जैसे क्रिकेट में सिक्स लगाना, चौका लगाना या रनिंग करना, ये सब इनमें बहुत क्वालिटी चाहिए होती है जब भी आप एक अच्छे खिलाड़ी बन सकते हैं, और उसके लिए आपको कोऑर्डिनेशन चाहिए ही चाहिए, ठीक है। जैसा मैंने बताया, proper combination of strength, speed, endurance and flexibility during movement. चलते हैं आगे, अब देख लेते हैं टाइप्स ऑफ कोऑर्डिनेटिव एबिलिटीज, जिसमें पहला आता है ओरिएंटेशन एबिलिटी। ओरिएंटेशन एबिलिटी का मतलब क्या है? It is the ability to determine the position of a body and its parts in time and space in relation to gravity, moving objects like ball, opponent, partner, playing field etcetera. क्या कहना चाहता है? बहुत बार आप देखते होंगे क्रिकेट में जब बॉल हवा में होती है और कैच करना होता है, तो कैच करने वाला जो फील्डर होता है वो किस तरीके से अपने आप को बॉल के हिसाब से एडजस्ट करता है। अगर उसको दिखता है कि बॉल आगे है तो वो फी-, उसको फील्ड का पता होता है कि भाई फील्ड कहाँ तक है, मुझे नी-, उसको नीचे देखने की भी जरूरत नहीं पड़ती है। क्यों? क्योंकि उसकी ओरिएंटेशन एबिलिटी इतनी अच्छी है, उसको, उसने इतनी मेहनत करी है ग्राउंड के ऊपर कि उसे ग्राउंड का चप्पा चप्पा पता है कि अगर बॉल इस तरीके से आ रही है तो यहाँ तक आ सकती है, मैं एक स्टेप लूंगा तो मैं क्रॉस नहीं करूंगा बाउंड्री को। तो यही ओरिएंटेशन एबिलिटी है, ठीक है। ये आपकी आईज और कैनेथिक, कैनेथेटिक सेंस ऑर्गन्स के ऊपर डिपेंड करती है। मतलब कि जैसे आपके कान हो गए, आपको महसूस कराते हैं कि किस तरह, किस तरफ से आपको ज्यादा हल्ला आ रहा है, बॉल आ रही है, स्विंग आ रहा है। आईज, आईज से हम लोग पेरिफेरल व्यू से पता लगा सकते हैं कि किस तरीके, किस तरफ से हमारा कोई साथी आ रहा है कि ताकि हम टकरा ना जाएं। तो ये ओरिएंटेशन एबिलिटी के एग्जाम्पल हैं। Second, coupling ability. Coupling ability के नाम से समझ आता है, इसमें हम दो मूवमेंट्स को कपल करते हैं। जैसे जंपिंग जैक्स की एक्सरसाइज अगर आपने कभी करी हो तो किस तरीके से उसमें हाथ भी हम लोग उठाते हैं और पैर भी ओपन करते हैं। आप देखिएगा यूट्यूब पे सर्च करके जंपिंग जैक्स, तो दो मूवमेंट है, आप उनको अलग-अलग भी कर सकते हैं, लेकिन अगर जिसकी कपलिंग एबिलिटी अच्छी है वो इन मूवमेंट्स को साथ में इजीली कर पाएगा, जिसमें नहीं है वो उसको बड़ी मुश्किल हो जाएगी। वो ऐसे करेगा जैसे भंगड़ा कर रहा है, लेकिन भंगड़ा नहीं करना था, उसे एक्सरसाइज करनी थी जंपिंग जैक। चलते हैं आगे, रिएक्शन एबिलिटी। रिएक्शन एबिलिटी का वही मतलब था कि आप किसी सिग्नल के प्रति कितनी जल्दी रिएक्ट करते हैं। ये भी दो टाइप के होते हैं। पहला सिंपल रिएक्शन एबिलिटी। सिंपल मतलब कि जब खिलाड़ी को पता है कि ऐसा कुछ होने वाला है जिसके प्रति मुझे रिएक्ट करना है, उसको पता है वो चीज कि अभी जो जैसे 100 मीटर की जो रेस होती है उसमें सभी एथलीट्स को पता होता है कि अब गन आपकी स्टार्ट होगी, गन फायर होगी और मुझे भागना है, तो वो सिंपल रिएक्शन को एबिलिटी है। एक होता है कॉम्प्लेक्स रिएक्शन एबिलिटी। क्या बताया मैंने? It is the ability to react immediately और quickly and accurately to undermined और अनएक्सपेक्टेड सिग्नल्स। बहुत बार एक खिलाड़ी की गेम में ऐसे मूवमेंट आते हैं जब अनएक्सपेक्टेड चीजें सामने हो जाती है, तो उस टाइम पे आपका कॉम्प्लेक्स रिएक्शन एबिलिटी काम करता है। जैसे क्रिकेट में ही मैं एग्जांपल बताऊं, जब बॉलिंग आप कराते हैं, अचानक से अगर बॉलर के सामने ही वो आपका चौका मारना चाहता है और बॉलर कितनी जल्दी रिएक्ट करके उस बॉल को पकड़ता है, वो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन एबिलिटी है, क्योंकि उसको नहीं पता था कि बॉल सामने भी आ जाएगी। अब चलते हैं नेक्स्ट पे, बैलेंस एबिलिटी का क्या मतलब है कि आप बैलेंस कितने अच्छे से करते हैं। अगर आपने कोई मूवमेंट करी है, जब आपका बैलेंस बिगड़ा है तो उससे आप दोबारा से बैलेंस को रीगेन कितनी जल्दी कर लेते हैं, आपका बैलेंस एबिलिटी है। और फिफ्थ आपका रिदम एबिलिटी। रिदम एबिलिटी का मतलब क्या है, बहुत सारे गेम्स में आपको रिदम की जरूरत होती है। इवन रनिंग करना, रनिंग का जो एक्शन है वो रिदम के ऊपर बहुत बेस करता है। आपका जितना रिदम अच्छा होगा आपकी रनिंग उतनी ज़्यादा अच्छी होगी। या आप देखते होंगे नाव चलाना जो एक गेम है, रोइंग का गेम, उसमें कितने सारे खिलाड़ी एक नाव में बैठे होते हैं और सारे के सारे खिलाड़ी एक टोन में अपनी जो उसका जो चप्पू होता है नाव का उसको चलाते हैं। अगर सारे के सारे खिलाड़ी अलग-अलग चलाएंगे, कोई आगे कोई पीछे, तो वो तो रेस इजीली हार जाएंगे, इवन नाव भी पलट जाएगी। तो रिदमिक एबिलिटी बहुत जरूरी है। इवन जिम्नास्टिक में जब गाना आपके कुछ इवेंट होते हैं जिनमें आपको गाना बजता है पीछे और उस गाने पे जो खिलाड़ी होता है वो अच्छे से परफॉर्म करके दिखाता है, तो वो भी इसी का एग्जाम्पल है। सिक्स्थ आपका एडेप्टेशन एबिलिटी। एडेप्टेशन एबिलिटी क्या है? अपने आप को बदलती हुई सिचुएशन के हिसाब से एडजस्ट करना। मान के चलिए मैं फुटबॉल लेके जा रहा हूं और अचानक से कोई डिफेंसिंग टीम का प्लेयर मेरे को आके डिफेंड करता है और मैं अटैकर हूं, तो मैं किस तरीके से वहां पे अपने आप को उस पोजीशन पे लेके मैं समझता हूं कि ये इस तरफ पैर लाएगा और मैं उस बॉल को दूसरी तरफ लेके चले जाता हूं उससे बचा के, तो वो मेरी अडेप्टेशन एबिलिटी है, मैंने किस हिसाब से उस सिचुएशन में अपने आप को अडेप्ट कर लिया जो सिचुएशन मेरे को लग रहा था कि ऐसा हो सकता है। ठीक है, लास्ट आपका डिफरेंशिएशन एबिलिटी। डिफरेंशिएशन एबिलिटी क्या है? इसमें क्या है कि high degree of accuracy and economy of separate body movements and movement phases in motor action. मतलब सिर्फ ये है कि देखिए हर जो भी हम एक्शन करते हैं उसमें कुछ मसल्स का प्रयोग होता है, पर आप बहुत सारे खिलाड़ी या बहुत सारे लोग ऐसा देखोगे कि शायद थोड़े ही दम से वो चीज हो सकती थी, पर वो लोग अननेसेसरी दम लगा के रखते हैं। ठीक है, बहुत मतलब ट्राइसेप की कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं और साथ में एब्डोमिनल इतना टाइट कर रखा है, बैक मसल्स इतनी टाइट कर रखी हैं, जबकि एक्सरसाइज वो ट्राइसेप की कर रहे हैं। तो ये चीजें डिफ्रेंशिएट करनी आनी चाहिए। खिलाड़ी को पता होना चाहिए कि उसको किस टाइम पे कौन सी मसल को रिलैक्स रखना है, कौन सी मसल को कॉन्ट्रैक्ट करना है, किन मसल्स से उसको उपयोग लेना है, किससे नहीं लेना है। तो ये उसकी डिफ्रेंशिएशन एबिलिटी होती है, ताकि वो जो भी एक्शन वो परफॉर्म करना चाहता है उसमें वो मास्टरी कर सके, उस स्किल को बहुत अच्छे से परफॉर्म कर सके। तो दोस्तों वीडियो इतनी ही थी। I hope ये चैप्टर आपको अच्छा समझ आया होगा। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। I wish कि इससे अच्छे से ज़्यादा यूट्यूब पे किसी चैनल ने आपको नहीं समझाया होगा। ठीक है, और फर्स्ट पार्ट आपके सामने, अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो वो आप देख सकते हैं। Have a nice day, bye bye.